हम अपने संबंदों के साथ जीते हैं, उचसब मनाते हैं, खेलते हैं, खाते हैं, आनन्द मनाते हैं इन्तु जब कोई प्रिय हमसे दूर चला जाता है, इस संसार से चला जाता है, तब हम दुर्बल हो जाते हैं सदा दुखी रहें क्या ये होना चाहिए? इस प्रकृती को देखी, व्रिक्ष पत्तों के जड़ने से शोक नहीं मनाता, वो मैं पत्तों के आने का स्वागत करता है कल आप भी किसी के स्थान पे आये ते, और कल आपके स्थान पे भी कोई और अवश्य आये क्योंकि ये परिवर्तन है, ये इस प्रकृती का नियम है, इसमें शोक कैसे, जो चूटा, उसका शोक मनाने के स्थान पर जो मिलेगा, या जो आपके पास है, उसका आनन्द उठाई लाधे रहते